सो वेल हाय दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का मेरे एक नए व्लॉग में। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। गाइस जैसे कि लास्ट व्लॉग में मैंने आपको बताया था, हमारा Thailand ट्रिप कंप्लीट हो चुका है और अभी मैं आ चुका हूं इंडिया वापस अपने घर। आफ्टर सो लॉन्ग मैं घर हूं इस वक्त फिलहाल अभी। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मेरा टोटल खर्च कितना हुआ एंड कैसे आप Thailand का ट्रिप प्लान कर सकते हैं Budget में, और क्या क्या मुझसे गलतियां हुई थी जो कि मैं नहीं चाहता कि आप सब करें। काफ़ी चैलेंजिंग रहा मेरे लिए ये वाला ट्रिप। और उसमें क्या था, जो मेरा Kazakhstan का था वो बहुत इजी था, बट ये टफेस्ट था क्योंकि मुझे कोई प्लान नहीं था कि कैसे मुझे जाना है, कैसे करना है, सब कुछ अकेले करना पड़ा, ना मेरा कोई दोस्त था उस वक्त में। सो, दोस्तों इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा फ़्लाइट कहाँ से बुक करें और वीज़ा में क्या क्या प्रोसेस करना होता है, इमिग्रेशन में मुझसे क्या क्या सवाल पूछे गए, हर एक बात मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। लेकर आपका फूड, कैब, हॉस्टल, कितने में आपको हॉस्टल पड़ेगा, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में कवर करूंगा, सो that कि आप अगर प्लान कर रहे हैं Thailand का, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, हर एक पॉइंट बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आपके लिए। सो, दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं फ़्लाइट की। फ़्लाइट मैंने कहाँ से बुक की थी और मुझे कितने में फ़्लाइट पड़ी थी। तो फ़्लाइट मैंने बुक की थी आपका ये फ्लिपकार्ट से, फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन से ही, क्योंकि वहाँ पे मुझे ऑफर आ रहा था टेन परसेंट डिस्काउंट का। फ़्लाइट मेरा वहाँ से हो गया। एक महीना पहले मैंने बुक की तो उसमें मुझे थोड़ा डिस्काउंट वगैरह मिल गया था। तो गाइज फ़्लाइट होने के बाद आपको ज़रूरत लगती है वीज़ा की। कोई भी अगर आप कंट्री विजिट कर रहे हैं तो आप वीज़ा के लिए अप्लाई ज़रूर करना होता है। लेकिन Thailand ने अभी रिसेंटली हाल फिलहाल में इंडियंस के लिए वो वीज़ा फ्री किया है, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है वीज़ा वगैरह रखने की। आप जस्ट टिकट और पासपोर्ट से Thailand घूम सकते हैं, आपको एंट्री मिल जाएगी बिना कोई सवाल किए हुए। लेकिन हाँ, एयरपोर्ट पे अगर आप जा रहे हैं तो मेक श्योर कि आपके पास है ना रिटर्न टिकट होना चाहिए या फिर होटल बुकिंग होनी चाहिए, ये ज़रूरी है। और वहाँ पर भी जब मैं Thailand में गया था, जब मेरी एंट्री हुई थी तो इमिग्रेशन में ऐसा ऐसा कुछ पूछा तो नहीं गया, लेकिन यह है कि वो रिटर्न टिकट दिखा सकते हो तो ज़्यादा इजी रहेगा, क्योंकि मेरे पासपोर्ट पर ऑलरेडी काफ़ी स्टैम्प लगे हुए हैं तो मुझसे इतना कुछ पूछते नहीं है। तो गाइज जैसे ही आप है ना एयरपोर्ट पहुंचते हैं तो प्लीज़ अगर आप कोई भी इंटरनेशनल ट्रिप कर रहे हैं तो लाउंज एक्सेस कभी मिस ना करें, क्योंकि वो ही एक आपके पास है ना रिडीम करने का टाइम होता है। अपने जो कार्ड है, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, हर एक कार्ड पे मोस्टली ऑफर होता है, तो अपने बैंक से या इशूअर बैंक से अपने पूछ लें कि एयरपोर्ट में लॉन्ज एक्सेस फ्री है या नहीं है। तो अगर है तो जितना आप चाहें एयरपोर्ट में खा सकते हैं फ्री, मैं उसको बोलता हूँ फ्री का खाना, तो उसे कभी मिस नहीं करना है। तो उसके बाद आपका इमिग्रेशन वगैरह होगा इंडियन एयरपोर्ट पे, आपका जितना भी लगेज है वो चेक हो जाएगा। वहां से हो जाने के बाद आपको सीधे फ्लाइट में Thailand ले जाएंगे और उसके बाद आप सीधे पहुंच जाएंगे Thailand.
तो गाइज Thailand पहुंचने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले तो एयरपोर्ट का मैं आपको बता देता हूँ कि आप ट्रिप कैसे प्लान कर सकते हैं। तो मैंने किया था यहाँ से बैंकॉक के लिए, New Delhi to Bangkok, and ये मेरा डिसीजन थोड़ा सा है ना मिसमैच रहा, जो कि मुझे नहीं करना चाहिए था क्योंकि कोई सजेस्ट करने वाला था नहीं, but I am here for you. मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि कैसे आप बेस्ट ट्रिप प्लान कर सकते हैं Thailand के लिए। सबसे पहले अगर आप Thailand जा रहे हैं तो आप बुक कीजिए फुकेत के लिए ticket, New Delhi to Phuket, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। वो क्यों रहेगा मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। सो, दोस्तों अब जैसे ही आप एयरपोर्ट पहुंचते हैं फुकेत के या फिर बैंकॉक के, जोन सा भी आप एयरपोर्ट ले लें, आपको लेना पड़ेगा कैश। तो कैश के लिए कार्ड की जरूरत पड़ेगी और कार्ड मैं यूज करता हूँ डीसीबी बैंक का डेबिट कार्ड, और वो मेरे को है ना ज़्यादा मतलब इतना चार्ज लगता नहीं है। तो अगर आप अप्लाई करना चाहें तो नियो ग्लोबल से आप अप्लाई करके डीसीबी बैंक का कार्ड अप्लाई कर सकते हैं, और उसमें है ना ज़्यादा से ज़्यादा चार या पाँच दिन लगते हैं, मिनिमम उसमें पाँच हज़ार आपको रखना होता है। दोस्तों नेक्स्ट आता है आपका कैश निकालने के बाद आपको लेना है सिम, जो कि बहुत नेसेसरी है। विदाउट सिम है ना मतलब बहुत डिफिकल्ट पड़ता है वहाँ पे, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। एंड सिम के लिए आपको, मैंने तो शायद एक्चुअली मुझे इतना याद नहीं है, लेकिन मैंने एयरपोर्ट से लिया था, जो कि मुझे पड़ा था इंडिया के चार सौ से पाँच सौ रुपये का पंद्रह दिन के लिए। तो मैंने तो वो ले लिया था, मेरा इनफ रहा था, कोई दिक्कत नहीं, अनलिमिटेड मुझे मिल गया था चार सौ से पाँच सौ में। तो आप एयरपोर्ट से ही है ना सिम ले लें। तो उसके बाद आपको अपने हॉस्टल जाने के लिए या तो कैब कर सकते हैं या फिर आपके पास दूसरा ऑप्शन होगा बस। मैंने तो कैब किया था क्योंकि मैं चार या पाँच बजे सुबह के गया था। तो कैब के लिए एप्लीकेशन है, एक Bolt है और एक है Grab, दो एप्लीकेशन होती हैं वहाँ पर। ये दो एप्लीकेशन आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। तो गाइस वहाँ जाने के बाद सबसे पहले मैंने Grab यूज़ किया था क्योंकि मुझे पता नहीं था, लेकिन वहाँ के लोकल से बात करने के बाद पता चला कि जो आप अगर Bolt यूज़ करेंगे तो उसका प्राइस ऑलमोस्ट है ना फोर्टी परसेंट डाउन रहता है। लाइक अगर आप कोई भी हंड्रेड भात की ट्रिप कर रहे हैं तो उसमें आपको है ना वहाँ पे सिक्सटी टू सेवेंटी भात देना पड़ेगा। तो आप है ना Bolt को रिकमेंड कर सकते हैं या फिर Grab भी कर सकते हैं, वो भी ठीक है अगर आपके पास पैसा है तो। एक वेबसाइट है जो कि आपको बस वगैरह की अगर इंफॉर्मेशन चाहिए या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन ट्रैवल के रिगार्डिंग चाहिए, वेबसाइट है ट्वेल्गो एशिया, वो आप सर्च कर सकते हैं और वहाँ कोई भी जगह आप जाना चाह रहे हैं डेस्टिनेशन डालिए, that's it, वो खुद बताएगा कि आपको कैब कौन सी लेनी है, बस कौन सी लेनी है। हॉस्टल का रेट मैं आपको बता दूं, हॉस्टल का रेट वहाँ पे होता है ढाई सौ भात पर डे, जिसका अराउंड आपका साढ़े पाँच सौ चार्ज रहता है। ये मिनिमम मैं आपको मैं लीस्ट सिनेरियो बता रहा हूँ जिसमें साढ़े पाँच सौ तक जाता ही जाता है। और उसके बाद हॉस्टल के बाद फूड वगैरह वहाँ पे आप अगर वेजिटेरियन है तो बहुत ज़्यादा महंगा पड़ने वाला है टू बी ऑनेस्ट। जैसे मेरा सीन में रहा है कि मेरे को हलाल चाहिए था तो वहाँ पे मुश्किल है बहुत ज़्यादा मिलना, मतलब बहुत कम फूड ऑप्शन होते हैं। मैंने कुछ इतना ज़्यादा ट्राई नहीं किया, तो वहाँ पे है ना थोड़ा देख कर चलिए या फिर अपना कुछ रेडी टू मेक है ना लेके चलिए, सो that कि आपको वहाँ पे जब भी, भी भूख लगे तो आप खा सके।
सो, दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैंने मैंने कुछ गलतियां की हैं मतलब ट्रिप प्लान करने में, और वो गलतियां ये थी कि मैं यहाँ से न्यू Delhi to Bangkok गया था, जो कि मेरा प्लान एकदम बिल्कुल अपोजिट हो गया था। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जाएं फुकेत यहाँ से न्यू दिल्ली से। वो क्यों? वो इसलिए सबसे पहले आप फुकेत कवर करें, फिर बैंकॉक और फिर चांगमाई, एक और डेस्टिनेशन है चांगमाई। तो चलिए मैं अभी आपको आप, आपके सिनेरियो से फुकेत ही लेके चलता हूँ, जो कि बेस्ट रहने वाला है। तो आप फुकेत जाइए और पतोंग बीच के पास आपको हॉस्टल वगैरह अच्छे खासे रेट पे मिल जाएंगे, साढ़े पाँच सौ, छः सौ, सात सौ तक जाते हैं, और वहाँ स्टे लीजिए। उसके बाद आप है ना सबसे पहले दिन पतोंग बीच कवर कीजिए। और जैसे कि मैंने किया था कि फुकेत जाने के बाद मैंने पतोंग बीच पे थोड़ा सा एक्सप्लोर किया, एंड सेम डे ही आपको कराना है फीफी आइलैंड का Tour Package बुक, जो कि सबसे बेस्ट होता है, मतलब बहुत मजा आया था मुझे तो। तो आप अपना आइटनरी को ऐसे प्लान कर सकते हैं, पहले दिन जाइए फुकेत, फुकेत जाने के बाद अगर आप है ना रात में जा रहे हैं तो वेल एंड गुड है, तब अगले दिन मतलब सबसे पहले दिन आपको है ना पतोंग बीच के आसपास घूम लीजिए और जो फुकेत की लोकल स्ट्रीट है वो कवर कर लीजिए, और आपका बांग्ला रोड एक करके है वो आप कवर कर सकते हैं। लेकिन आपको नेक्स्ट डे के लिए एक दिन पहले ही फीफी आइलैंड का टूर बुक करना होगा। एंड वहाँ पे है ना पास, आस पास में काफी एक छोटी छोटी मतलब शॉप होती हैं, जो कि हर एक के पास है ना फीफी आइलैंड का अलग अलग रेट पे अलग अलग कंपनियां होती हैं। एंड उसमें क्या होता है कि वो कुछ इंक्लूडेड होते हैं, जैसे कि किसी में ब्रेकफास्ट इंक्लूड है तो लंच इंक्लूड नहीं है, किसी में लंच इंक्लूड है तो ब्रेकफास्ट इंक्लूड नहीं है। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग प्लान कर सकते हैं। एंड जिसमें आपको खर्च मेरा जो लगा था ब्रेकफास्ट एंड लंच का, वो अराउंड आपका अट्ठाईस सौ या तीन हज़ार के लमसम लगा था, मतलब एक दिन का टूर होता है। तो आप भी प्लान कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग कौन सा आपको लेना है। आपको लंच लेना है तो लंच के लिए जाइए एंड पूछ लीजिए एक बार, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एंड दोस्तों एक मेरा पर्सनली आपको सजेशन रहेगा, वो ये रहेगा कि आप अगर Thailand जा रहे हैं तो यहाँ से बहुत ज़्यादा कपड़े लेके ना जाएं। वो इसलिए क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी इतने सस्ते कपड़े हैं ना, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये में आपको मिल जाने वाले हैं। और लोकल मार्केट है ना जो आपकी फुकेत की है वो बिल्कुल पास में ही है, पतोंग बीच है ना, वो सारा मार्केट है ना तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ मैक्सिमम इतना ही जाता है। तो मैं तो आपको यही सजेशन दूंगा कि एक से दो जोड़ी कपड़े लेके जाओ, खाली बैग लेके जाओ और जितना वहां से शॉपिंग कर सको कर लो। क्योंकि यहाँ से क्या होता है कि मैं भी लेके गया था, मैं कार्गो वगैरह इतनी सारी चीजें लेके गया हूँ, लेकिन मैंने यूज कुछ नहीं कर पाया क्योंकि वहाँ पे गर्मी इतनी होती है और यहाँ का कपड़ा अगर आप लेके जाओगे तो वहाँ पे वैसे नहीं चलने वाला। तो सबसे बेस्ट है शॉपिंग आप वहीं से करिए, यहाँ से जितना कम हो सकता है उतना कम कपड़े लेके जाइए। तो दोस्तों अभी मैं बताने वाला हूँ कि कौन सा टाइम सबसे बेस्ट है Thailand को घूमने के लिए। Thailand का मतलब मौसम सेम ही रहता है ज़्यादातर तो, लेकिन हाँ जून जुलाई अगस्त में थोड़ा बारिश वगैरह का ज़्यादा रहता है। एंड सबसे बेस्ट अगर मैं बोलूँ तो इनका अप्रैल में एक फेस्टिवल है जो कि हर साल आता है, मतलब तेरह अप्रैल से पंद्रह अप्रैल तक, दो या तीन दिन का होगा। और इसमें जैसा काइंड ऑफ हमारे यहाँ होली खेलते हैं, इसी तरह से वहाँ पानी से मतलब पिचकारियाँ और ये सारे बलून वगैरह फोड़ते हैं। तो अगर आप है ना Thailand का प्लान कर रहे हैं तो ये फेस्टिवल मिस ना करें, बहुत ज़बरदस्त, बहुत मज़ेदार होता है। तो आप भी ये इंजॉय कर सकते हैं और अपनी ट्रिप को प्लान कर सकते हैं इन डेट के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों अभी मैं आपको बता देता हूँ कि फुकेत में आप क्या-क्या कवर कर सकते हैं, बेस्ट डेस्टिनेशन कौन-कौन सी है जो कि मैंने भी एक्सपीरियंस की है, आप भी वो कर सकते हैं प्लान उसके अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले मैंने पतोंग बीच, मैंने जैसा आपको बताया बांग्ला रोड, ये दो एक दिन में चला गया मैं, मेरा पहला दिन वहाँ ऐसे रहा। सेकंड डे मेरा फीफी आइलैंड हो गया। थर्ड डे मैं गया था वहाँ का ओल्ड टाउन फुकेत, जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। मतलब लग रहा है कि ओल्ड टाउन फुकेत है। जो वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर है ना वो आपको बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त देखने के लिए मिलेगा। मतलब आपको पतोंग बीच से अराउंड आपके पंद्रह से सोलह किलोमीटर दूर है वो। तो आप है ना ओल्ड टाउन फुकेत बिल्कुल भी मिस ना करें। एंड थर्ड मैं आपको एक और रिकमेंड करूंगा, जो कि हम गए थे लास्ट व्लॉग में, कहाँ पर हम गए थे जेम्स बॉन्ड आइलैंड। तो जेम्स बॉन्ड आइलैंड का आप भी देख सकते हैं। जेम्स बॉन्ड आइलैंड थोड़ा चैलेंजिंग रहा है मेरे लिए, तो अगर आप है ना बुक कर रहे हैं तो पहले ही उनसे पूछ लीजिए कि जो फेरी है बड़ी होनी चाहिए, क्योंकि हमारे केस में क्या था कि बहुत छोटी थी तो बहुत ज़्यादा डर लगता है। तो अगर आपको पानी से डर लगता है तो थोड़ा अवॉइड भी कर सकते हैं आप इस चीज़ को। एंड फुकेत में ही आपको मिलेगा क्राबी करके, आप है ना क्राबी भी प्लान कर सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा आइलैंड है। तो अगर आप दो दिन के लिए फुकेत में रुक रहे हैं तो पतोंग बीच और आपका बांग्ला रोड एक दिन में आप कवर करें। सेकंड आप है ना फीफी आइलैंड कवर करें। थर्ड आप जा सकते हैं फुकेत से क्राबी। क्राबी भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत जगह है, मतलब आइलैंड ही है और वहाँ पे थोड़ा क्राउड है ना कम होता है, फॉरेनर ज़्यादा होते हैं। अगर आपको क्राबी जाना है तो आप वहाँ से फेरी से क्राबी भी जा सकते हैं, या फिर वहाँ से बस भी जाती है तो आप बस का भी देख सकते हैं। तो अभी फुकेत से चलते हैं हम बैंकॉक। तो बैंकॉक या तो आप फ्लाइट से जा सकते हैं अगर आपके पास इतना ज़्यादा लगेज है नहीं, अगर पाँच किलो से कम है तो आपको फ्लाइट भी सस्ते में मिल जाएगी। लेकिन अगर आपका बजट और भी टाइट है तो आप है ना बस ट्राई कर सकते हैं। बस अराउंड आपका 800 किलोमीटर जो डिस्टेंस है फुकेत टू बैंकॉक वो 800 किलोमीटर की है। तो अगर आप है ना बस से जाएंगे तो अराउंड आपका 1700 के आसपास लमसम पड़ जाएगा और जो जर्नी ड्यूरेशन रहेगा वो आपका तेरह से चौदह घंटे होने वाला है। तो आप है ना अगर बस से जाना चाहें तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा जहां से मैंने बस बुक किया था, आप वहां से बुक कर सकते हैं और आपको तेरह से चौदह घंटे लगेंगे। लेकिन यहाँ पर आपको मैं एक टिप दे देता हूँ कि अगर जब भी आप है ना बुक कर रहे हैं कोई भी, मतलब आपका बैंकॉक टू फुकेत या फुकेत टू बैंकॉक, तो प्लीज़ मेक श्योर जो टिकट हो वो रात की हो, क्योंकि जर्नी रात में पता नहीं चलती लेकिन दिन में बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जाता है, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका था। तो आपको मैं यही सजेशन दूंगा कि आप जब भी बस बुक कर रहे हैं तो वो रात का जो ट्रैवल टाइम हो वो ज़्यादा आपके लिए सफिशिएंट और बेस्ट रहेगा।
तो दोस्तों बैंकॉक पहुंचने के बाद जैसे कि मैंने आपको बताया था एक वेबसाइट है ट्वेल्व एशिया, आप वहां से सर्च कर सकते हैं जहां भी आपको स्टे लेना है। मैं खाओसान रोड रुका था। अभी मैं जैसे मैंने आपको बताया ना, मैं आपके अकॉर्डिंग चल रहा हूँ, जो मेरे साथ हो गया वो बीच बीच में आपको बता दूंगा। तो अभी आप है ना वहाँ से जहाँ भी आपको स्टे लेना है ट्वेल्व एशिया से, या तो आप है ना कैब बुक कर लें या फिर ट्वेल्व एशिया से देख लें कि किस तरह से रूट मतलब आप देख सकते हैं कि आपको बस कहाँ से कौन सी लेनी है, कौन से नंबर की लेनी है, वो सारी चीज़ें आपको उसमें बता देगा। सो दोस्तों आप भी सोच रहे होंगे कि भैया Thailand जैसा है, मैं ऐसा तो मैं बता ही नहीं रहा। तो चलो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, क्योंकि मेरा जो कंटेंट है वो फैमिली फ्रेंडली है एंड मैं कभी भी मतलब कुछ ऐसी चीज़ें अपने व्लॉग में नहीं दिखाऊंगा जिससे कि बच्चों पे इम्पैक्ट पड़े। भाई मेरी भी फैमिली है तो मैं ये सारी चीज़ें माइंड में रख के चलता हूँ। एंड मेरे को इतना ज़्यादा है ना ये आपका पार्टी वगैरह और ये सारी चीज़ें पसंद है नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे दे रहा हूँ इसमें। तो आप है ना बैंकॉक पहुंचने के बाद अगर आपको पार्टी वगैरह मतलब इंजॉय करना है तो आप पहले तो खाओसान रोड जा सकते हैं, या फिर है ना मेरा एक व्लॉग देख सकते हैं नाइट लाइफ वाला, जो कि मैंने बैंकॉक का बनाया था, उसमें मैंने कुछ जगहें कवर की हैं। पर्सनली आपको जाना पड़ेगा, मतलब मैंने बहुत कम ओवरव्यू दिया है कि हाँ बस ये जगह ऐसी है, तो आपको जाके खुद से ही डिस्कवर करना पड़ेगा। जो जो मैंने उसमें जगह दिखाई है वो सारी नाइट लाइफ के लिए, पार्टी के लिए है, तो आप वो भी देख सकते हैं। तो दोस्तों Thailand एक सिटी है, तो वहाँ पे आप है ना बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट ना करें कि बहुत ज़्यादा अच्छे व्यूज़ होने वाले हैं देखने के लिए, क्योंकि जो आइलैंड है वो फुकेत में है। तो अगर आप है ना बैंकॉक में है तो वहाँ पे सिर्फ आपको बिल्डिंग्स मिलेंगी, बड़े बड़े बिल्डिंग्स मिलेंगी, तो वहाँ पे सिर्फ आपको बिल्डिंग ही मिलने वाली है। और या फिर आप पार्टी कर सकते हैं, आप ड्रिंक कर सकते हैं, what ever you want, आप जो करना चाहे कर सकते हैं। एंड वहाँ से आपको अगर पताया जाना है तो वो भी दो घंटे का रास्ता है। पताया बहुत ज़्यादा फेमस है, तो अगर आपको प्लान करना है तो पताया के लिए भी कर सकते हैं। अभी मैं आपको बता देता हूँ कि बैंकॉक में कौन-कौन सी जगह आप घूम सकते हैं, बेस्ट जगहें कौन-कौन सी हैं जो आपके फैमिली के लिए घूमने लायक है, या फिर आप है ना मतलब अगर घूमना चाह रहे हैं तो वो कौन-कौन सी है। तो एक है आइकन श्याम, एक मॉल है, वो बहुत ज़्यादा बेस्ट है, तो आप वहाँ जाके घूम सकते हैं। वहाँ पे फाउंटेन शो चलता है शाम में, मैं नहीं गया क्योंकि मेरे को है ना मतलब मेरे पास टाइम इतना नहीं था। तो आइकन श्याम आप मिस ना करें अगर Thailand जा रहे हैं, बैंकॉक जा रहे हैं तो। एंड दोस्तों प्लीज़ अगर आप bangkok Thailand जा रहे हैं, I know हर एक की एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा अलग होती है Thailand से, तो मेक श्योर कि आपको है ना अपना दिमाग एकदम खुला रखना है, क्योंकि वहाँ पे स्कैम भी बहुत नेक्स्ट लेवल होते हैं। इसी चीज़ का लोग फ़ायदा वहाँ के उठाते हैं कि आप एक अलग ही मेंटालिटी से वहाँ जा रहे हैं, एक अलग ही इमेजिनेशन से आप वहाँ जा रहे हैं, तो वहाँ के लोग है ना स्कैम भी मतलब काफ़ी लोग कर देते हैं। स्कैम से ज़रूर बच के रहें, मतलब देखने के लिए आपको कुछ मिलेगा और होता हुआ एक्चुअल कुछ है। जैसे कि मतलब वहाँ मेरे साथ टैक्सी वाला भी सीन हुआ था, मेरा टैक्सी ड्राइवर पैसे लेके भाग गया था। तो ये सारी चीज़ों को आप ध्यान में रख के चलें, तो स्कैम तो जितना पॉसिबल हो बच जाएं।
सो गाइज अभी हमने बैंकॉक का भी बता दिया कि कहाँ कहाँ आप घूम सकते हैं और वहाँ पे मतलब आप कैसे कैसे मतलब आप प्लान कर सकते हैं। अभी मैं आपको बताता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा कम लोग वहाँ जाते हैं, बहुत अनएक्सप्लोर जगह है, वो है चांगमाई करके। सबसे बेस्ट अगर आपको मतलब आप अपने फैमिली के साथ जा रहे हैं या फिर आप है ना क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं, तो सबसे बेस्ट मैं आपको सजेस्ट यही करूंगा कि आप चांगमाई के लिए जा सकते हैं। चांगमाई यहाँ से आपको 700-800 किलोमीटर सेम पड़ने वाला है, जैसे फुकेट टू बैंकॉक पड़ा है ऐसे ही आप बस से या ट्रेन से चांगमाई जा सकते हैं। दो दिन आप स्टे ले सकते हैं, चांगमाई बेस्ट है एकदम। आ, मतलब जो वहाँ का ग्रीनरी है, जो वहाँ का एटमॉस्फेयर है वो बहुत आपको अच्छा लगेगा, मतलब बहुत शांति है। तो आप चांगमाई के लिए भी एक बार सोच सकते हैं। सो गाइज अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी Thailand Series नहीं देखी और आप Thailand का प्लान कर रहे हैं तो प्लीज़ पहले Thailand Series देख लीजिए मेरी, जितने भी व्लॉग मैंने डाले हैं, एंड उसके अकॉर्डिंग आपको जो जगहें पसंद आ रही हैं आप प्लान कर सकते हैं। जैसे Phi Phi island, James Bond island, आपका ओल्ड टाउन फुकेत हो गया और नाइट लाइफ हो गई। तो जो आपको जगह पसंद आ रही है आप उसके अकॉर्डिंग प्लान कर सकते हैं, अपनी आइटनरी बना सकते हैं। जैसे मैंने आपको सारा कुछ बता ही दिया। तो सबसे पहले अगर आपको जाना है Thailand तो आप मेरी पूरी प्लेलिस्ट देख लीजिए, मैं आई बटन पे भी डाल दूंगा एंड लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, सो that कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो और चीज़ों को बहुत ज़्यादा समझने में आसानी हो। तो गाइज अभी वो पॉइंट आ चुका है फाइनली जिस पॉइंट के लिए आप वेट कर रहे थे बहुत ज़्यादा बेसब्री से। अब पॉइंट आता है बजट का कि मेरा कितना बजट रहा है मतलब मेरी Thailand ट्रिप पे, एंड अगर आप प्लान कर रहे हैं तो आपको कितना तक लग सकता है। तो मैं अभी आपको वो सारी चीज़ें डिटेल में बताने वाला हूँ। मतलब इतना एज सच मेरे पास बिल्कुल प्रॉपर एस्टिमेट नहीं है। जैसे मैंने Kazakhstan में बताया था कि हाँ मेरा अट्ठाईस हज़ार में दस दिन का ट्रिप हो गया था, ऐसा कुछ इसमें नहीं हुआ क्योंकि बहुत अनएक्सपेक्टेड चीज़ें मेरे साथ हुई हैं, जहाँ जैसे कि आ, मेरा बस ट्रिप हो गया या फिर और अदर चीज़ें हुई हैं, मेरा शॉपिंग हो गया, तो वो मैं इंक्लूड इसमें नहीं करने वाला। जस्ट एक बेसिक जो आपको ज़रूरत लगेगी वहाँ पर वो मैं इसमें कवर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मेरा फ्लाइट था, तो फ्लाइट मेरा दस हज़ार का हो गया। फ्लाइट के बाद है ना आपको वीज़ा की ज़रूरत है ही नहीं, मैंने आपको बता दिया था हम इंडियंस के लिए वीज़ा फ्री है। और कब तक है मैं आपको ये भी बता देता हूँ, ये मई शायद फिफ्टीन तक है ना वीज़ा फ्री रहेगा अपने इंडियंस भाई के लिए। जितने भी इंडियंस है, कोई भी कहीं कहीं का भी हो, वो बस वीज़ा फ्री जा सकता है। एंड थर्टी डेज का ये एक्चुअली स्टे हो सकता है। अगर आप जा रहे हैं तो थर्टी डेज तक आप स्टे ले सकते हैं मई से पहले पहले, तो आप प्लान कर लीजिए। और अभी उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि वहाँ का जो ट्रांसपोर्टेशन है वो थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है अगर आप बाइक भी कर रहे हैं। बैंकॉक में थोड़ा ज़्यादा रश है एंड फुकेत में इतना आपको रश नहीं मिलेगा, लेकिन जो आपको बाइक या टैक्सी का है, चाहे आप दस किलोमीटर जाए या पाँच किलोमीटर, आपको है ना ऑलमोस्ट है ना डेढ़ सौ रुपया मिनिमम बाइक पर लगेगा। और जो आप कैब लेंगे तो ऑलमोस्ट ढाई सौ रुपया, लाइक मतलब आप समझ रहे हैं, आप है ना बस कार में बैठे और दो किलोमीटर आपको जाना है, तो मिनिमम बाइक से डेढ़ सौ रुपया और कार से ऑलमोस्ट ढाई सौ तीन सौ रुपया। तो ये आप फैक्टर ध्यान में रख के चलें।
उसके बाद आपका मैंने हॉस्टल का बता दिया था, जिसमें साढ़े पाँच सौ के आसपास मिनिमम है, मतलब ढाई सौ बात होते हैं तो मैं साढ़े पाँच सौ I N R बोल रहा हूँ, तो इसमें ये हो जाएगा। उसके बाद आ जाता है आपका फूड का। तो फूड में सेवन इलेवन है ही जिंदाबाद आपके लिए वहाँ पे, और मतलब ग्रोसरी के लिए होता है, और जो सैंडविच वगैरह, दूध, जितनी भी सारी चीज़ें हैं, आप पेमेंट भी मतलब मैंने आपको बताया हुआ है, अगर आपने व्लॉग देखे हैं तो पेमेंट वगैरह भी आप वहाँ से करा सकते हैं। जैसे Bus Ticket आप कर रहे हैं तो आप है ना पेमेंट सेवन इलेवन से करके उनको कैश दे दीजिए और वो पेमेंट कर देते हैं। तो आपका फूड का मैं बता दूं कि पर डे का कितना खर्च हो जाएगा बेसिक सा, तो अराउंड भाई one thousand per day minimum होएगा। मिनिमम बोल रहा हूँ वो इसलिए क्योंकि वहाँ पर फूड भी थोड़ा कॉस्टली पड़ता है। और फूड में मैं अभी भी बोल रहा हूँ कि अगर आप वेज हैं और वेजिटेरियन की तरफ जाएंगे तो अगर आप सिंगल हैं तो आपको बहुत ज़्यादा खर्च आने वाला है, अगर आप डबल हैं तो फिर भी कम होएगा, क्योंकि ऐसा है कि जो वो मील होती है वो दो लोग भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप सोलो हैं तो फिर वही है, या तो वो वेस्ट होगा या फिर आप पैक करा के लेके जा सकते हैं। लेकिन हॉस्टल में वहाँ पर रहना किचन वगैरह ऐसा सच मिलता नहीं है, तो वही है कि वो जो फूड बचता है वो या तो आपको ख़राब हो जाएगा या फिर आपको वहीं पे छोड़ के जाना पड़ेगा। तो ये भी आप दिमाग में रख के चलिए, मिनिमम वन थाउजेंड पर डे होने वाला है फूड का। सो दोस्तों, फूड के बाद अगर आप बस ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हैं तो उसमें मैं जैसे बैंकॉक गया था स्टार्टिंग में, तो बैंकॉक से मुझे फुकेत के लिए अराउंड आपका सत्रह सौ रुपये लगा था, और वो मैंने जो पेमेंट कराया था वो अपने दोस्त से कराया था। लेकिन अगर आप चाहें तो सेवन इलेवन से कराकर आप पेमेंट बस का टिकट बुक कर सकते हैं। तो सत्रह सौ मिनिमम चार्जेस होने वाले हैं। थोड़ी एक्सट्रीम अगर आपको हाई क्लास बस चाहिए तो टू थाउजेंड तक जा सकता है ये जो चार्ज है। तो दोस्तों उसके बाद मैं पहुंचता हूँ फुकेत, और फुकेत में मैंने सबसे पहले पतोंग बीच गया था, तो मैंने वहाँ हॉस्टल लिया। तो पतोंग बीच का तो कोई चार्ज था नहीं, लेकिन मैंने वहाँ पे फीफी आइलैंड का टूर बुक किया था, एंड जिसका चार्ज मेरे को पड़ा था थ्री थाउजेंड। ये डे टूर था जिसमें मेरा लंच और ब्रेकफास्ट दोनों इंक्लूड था, तो थ्री थाउजेंड यहाँ मेरा इन्वेस्ट हुआ, मतलब खर्च हुआ। और उसके बाद अगली बार मैं गया था वहाँ से जेम्स बॉन्ड आइलैंड, वो भी सेम इत, इतने ही रुपए में पैकेज मिला था। मैं आपको I N R में बता रहा हूँ, तो अगर आप है ना कैलकुलेट करना चाहें तो जितना भी मैं I N R बता रहा हूँ उसको टू पॉइंट टू से भाग कर लीजिए, वो आपको एक्चुअल रेट मिल जाएगा। सो दोस्तों ये था मेरा बजट जितना भी मेरा Thailand पे उठा है, एंड जो जो डेस्टिनेशन, जो जो जगह लोकेशन अच्छी है एंड जो मेरे रिकमेंडेशन है वो मैंने आपको अपना ओपिनियन बता दिया है। ये आपके ऊपर है कि आपको क्या कवर करना है, मतलब एज सच जो मैं बोल रहा हूँ वही नहीं करना। लेकिन हाँ, अगर आपको थोड़ा सा और ज़्यादा हेल्प चाहिए तो मैं आपको वापस से रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप मेरा प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए Thailand वाला, वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प लगेगा कि जो जो लोकेशन मैंने कवर की है, अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप वो लोकेशन कवर कर सकते हैं, अदरवाइज स्किप कर सकते हैं।
सो गाइज ये था मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस जो मैंने आपके साथ शेयर किया। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, कमेंट में बताएं कि मेरी इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी। एंड दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं। एंड गाइस सब्सक्राइब से याद आया कि हमारे रिसेंटली मतलब हाल फिलहाल में अभी 3000 सब्सक्राइबर हुए हैं, तो अभी हमारी जो फैमिली है वो 3000 पे पहुंच चुकी है। And thank you so much each and everyone, आप सभी का बहुत ज़्यादा प्यार देने के लिए। सच में मतलब अभी है ना डे बाय डे बहुत अच्छा लगता है कि जब आपका रेस्पॉन्स, आपकी कमेंट आती है तो कमेंट देखकर लगता है कि हाँ यार we are doing something. And ऐसे ही मैं बहुत ज़्यादा आगे भी नेक्स्ट ट्रिप प्लान करता रहूँगा। एंड दोस्तों जैसे आप मतलब मुझे सरप्राइज कर रहे हैं मतलब माइलस्टोन को बढ़ाने के लिए, लाइक मतलब पहले हमारे 2000 हुए, 2500 हुए, अभी 3000 हो गए। तो अगर आप चैनल पे अभी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, because जैसे कि मैंने एक वीडियो बनाया था कि मैं कुछ अपने सब्सक्राइबर के लिए भी करूँगा, तो फॉर श्योर मैं करूँगा। अगर आपको पूरा अपडेटेड रहना है तो आप मेरा Instagram फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं बिल्कुल करंट जो मेरी अपडेट होती है या फिर मेरा कोई भी गिव अवे आएगा तो सबसे पहले मैं Instagram पे अपडेट करूँगा एंड वहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेरा Instagram भी फॉलो कर लीजिए। तो ख़त्म करते हैं इस वीडियो को और मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट व्लॉग में। नेक्स्ट व्लॉग कहाँ का होने वाला है कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं, जिसकी भी कमेंट अच्छी होगी उसको मैं रिप्लाई करूंगा। दोस्तों इस व्लॉग को करते हैं यही एंड। उम्मीद करता हूँ आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा और मिलते हैं जल्दी ही आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर।
लाइक करें, फॉलो करें।